नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। ट्रेडर्स, हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं Brightcom Group लिमिटेड है। फिलहाल इसमें काफ़ी रैली के दिखाने के बाद गिरावट आई है, तो आप लोगों में से बहुत लोगों के आज कमेंट आ रहे हैं कि सर Brightcom Group में अब गिरावट आ गई है तो अब क्या करना चाहिए और ये गिरावट कहाँ तक कंटिन्यू रहेगी, उन सभी चीज़ों के बारे में हमें अपडेट करिए और बताइए कि अभी क्या रहने वाला है माहौल। तो उसी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं ट्रेड्स इस वीडियो में। और क्योंकि आज देखिए ऑलरेडी मैंने आपको काफ़ी थ्री वीडियोस मैं डेली ज़्यादा पोस्ट करता नहीं हूँ, पर आजकल क्वार्टर कंपनियों के नतीजे भी आ रहे हैं और उसके बाद आप लोगों का रिक्वेस्ट भी होता है, तो उसकी वजह से ज़्यादा हो जा रहा है लोड भी। फिर भी हम लोग Brightcom Group को आज डिस्कस कर लेते हैं। कल तो वैसे भी छुट मार्केट ऑफ ही रहना है। तो रेस में आपको ट्राइडेंट के अंदर एक बंदे ने आज अभी पॉइंट आउट किया कि सर आपने इसमें बहुत बार कल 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 का बोल रखा है। इसका मतलब ये होता है ट्रेडर्स कि जिस दिन भी अब नेक्स्ट टाइम जब भी मार्केट ओपन होगी तो उसके अंदर हम लोग मतलब जब भी मैंने इसमें ऐसा कहा है कि जब मार्केट चलेगी तो आपको उसको बहुत ध्यान से रखना है, तो वो चीज़ का है, ठीक है। तो अब जैसे मंडे को मार्केट वापस से ओपन होगी तो उस दिन आपको ध्यान रखना है उस पॉइंट लेवल का। अभी हम लोग ट्रेडर्स Brightcom Group के ऊपर अपडेट लेंगे, मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीआईपी मेंबरशिप का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए हम लोग फटाफट Brightcom Group के ऊपर डिस्कस करते हैं। ऑलरेडी हम लोग ट्रेड्स Brightcom Group एक तरीके से हम लोगों की बहुत मेन पिक रही है और इसको हम लोग बहुत बहुत बार डिस्कस किए हैं। सिक्स डेज पहले मैंने आपको नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट दिया था, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे मेंशन है। और आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि हमारा डाटा एनालिसिस कितना परफेक्ट है। ये देखिए ट्रेड्स, यहाँ पे <laughs> करंटली नाइन्टी रुपीज़ तक जाके शेयर और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग दिखी है। तो इस हिसाब से हम लोगों की प्रेडिक्शन रहती है। प्रेडिक्शन क्या ट्रेड्स, इसको डाटा एनालिसिस कहते हैं, ये भी आप भी सीख सकते हैं। इसमें कुछ इतना महान काम नहीं है, बट जो बिगनर्स हैं उनको लगेगा कि जादू जैसा कुछ है। बहुत लोग इस तरीके से करते हैं, उनका भी डाटा बहुत अच्छा फाइंड करते हैं, तो उस तरीके से हम लोगों का भी रहता है काफ़ी अच्छा। और पेनी स्टॉक में ट्रेड्स हम लोगों ने एक तरीके से बहुत महारत हासिल कर रखी है, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं है, बहुत सी कंपनियों में हमने इसको एनालिसिस किया है। तो ट्रेडर्स फाइव रुपीज़ से हम लोग लेके चल रहे थे, फाइव रुपीज़ से नाइन्टी रुपीज़ तक का टारगेट था। नाइन्टी पे आने के बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई है। तो मैंने आपको लास्ट टाइम भी अपडेट किया था। देखिए ट्रेडर्स, यही होता है जब शेयर का प्राइस कम रुपीज़ के अराउंड होता है और तब लोग, बहुत लोग जानना चाहते हैं कंपनी को, ठीक है।
और जब शेयर का प्राइस ऊपर पहुंच गया है, जबकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अब क्या करना चाहिए, तब लोग अवॉइड करने लगते हैं। पर कोई बात नहीं, आप लोगों का, आप लोग भी कमेंट करिए, जब वीडियो आप देखते हैं तो उसमें कमेंट करा करिए, जिससे मुझे खुद पता लग सके कि आपको मतलब क्या रिस्पॉन्स रहता है। आप लोग देखते हैं, लाइक कर देते हैं, पर कमेंट करके कुछ बताते ही नहीं है कि आपको कहाँ पे डाउट है या आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी है, या मेरे को भी इन्वेस्टमेंट करना है, किसी भी शेयर में करना है। ऐसा तो है नहीं कि आप किसी दूसरी कंपनी का कमेंट कर देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो मैं मतलब कमेंट बॉक्स में तो मैं उसका अपडेट नहीं करूंगा। तो इस चक्कर में आप कमेंट करिए, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। तो ट्रेडर्स फाइव रुपीज़ से हम लोग इसमें बन के चल रहे थे और मैं आपको हर एक पॉइंट पे, चाहे अपवर्ड रहा चाहे डाउनफॉल रहा, हर जगह पे आपको कंपनी को लेके गाइड करता रहा हूँ। और नाइन्थ मंथ में हम लोगों को यहाँ से बहुत गजब का रिटर्न मिला है। यहाँ तक कि मैंने आपको इसके ऊपर CASE STUDY भी पोस्ट किया, जिससे आपको इन्फॉर्मेशन मिलनी थी मेन लेके कि क्यों ऐसे हमको कैसे पता लगता है कि इतना डाटा हो सकता है। चलिए कोई बात नहीं है, आप लोग मतलब मेन चीज़ वही है, डाटा तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल रहता है, बस समझना होता है कि आपको चाहिए या नहीं। तो ट्रेडर सेवेंटी सेवन रुपीज़ के अराउंड शेयर का प्राइस है, सेवेंटी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के अराउंड। अभी क्या करना है, कहाँ पे स्टॉपेज लगना है उसको समझेंगे। एटीन को इसके अर्निंग के रिजल्ट आने हैं नेक्स्ट वाले क्वार्टर टू के। अब बहुत सी वीडियो में मैंने हमेशा, क्योंकि यहीं से स्टार्ट होता है, प्राइस बताता हूं मैं, उसके बाद क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट, फिर भी कमेंट बॉक्स में कमेंट्स रहता है कि सर क्वार्टर के नंबर कब आने हैं, तो मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आती। ये प्रिडिक्ट एक्सपेक्टेड नंबर होता है, मतलब इस नंबर के क्लोज तक अर्निंग रिजल्ट आने की संभावनाएं होती हैं। अर्निंग पर शेयर की बात करें टेस्ट तो 7.7 है। जब हम लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया था तो ये नेगेटिव में था, फाइव तक नेगेटिव में था, और अभी देखिए अच्छी खासी मार्केट कैपिटल भी है, थोड़ा बहुत डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है, प्राइस अर्निंग रेशियो भी सही चल रहा है। कंपनी की कोई ऐसी अभी बेबुनियाद न्यूज़ नहीं है, जस्ट हर जगह न्यूज़ में यही है कि इतनी बड़ी रैली दिखाने के बाद थोड़ा सा शेयर थमा है। देखिए ट्रेडर्स चौदह तेरह सौ परसेंट रिटर्न, वो तो मतलब आपको दिख रहा होगा कि जो लोग जैसे कि चार रुपये पाँच रुपये से खरीदे हैं उनके लिए इतना गजब रहा, बीच में स्प्लिट भी रहा तो उस हिसाब से भी रहा। जैसे कि काफ़ी लोग इसमें फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड, जैसे हम लोगों की भी एंट्री थी तो मैं इसमें से प्रॉफिट बुक कर लिया था। फिर वापस से जब डिप आई है ट्वेंटी एट रुपीज़ की, तब मैं इसमें invest किया था, मतलब आधे से ज़्यादा बुक प्रॉफिट कर लिया था। क्योंकि ट्रेडर्स अब फाइव रुपीज़ या फोर रुपीज़ से कोई बन के चलता है और उसके बाद क्योंकि हम लोगों का प्रेडिक्टेशन मतलब पता है कि फिफ्टी के बाद प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो वो ज़रूरी होता है। अब जब बड़ी रकम होती है तब, अब जैसे कि बहुत लोग थे वो बोले कि सर हम लोग होल्ड करेंगे, तो मैंने उनको ऐसा मना भी नहीं किया कि आप मत होल्ड करिए, मैंने आपको कहा कि आप होल्ड करिए क्योंकि कंपनी ख़राब नहीं है, और उसके बाद मैं आपको टारगेट सजेस्ट करता रहा। तो फाइनेंशियल कंडीशन ट्रेडर्स शेयर की काफ़ी स्ट्रांग है ही, तो इसको हम लोग इस वीडियो में नहीं डिस्कस करेंगे। अब जब नेक्स्ट तक जब तक नेक्स्ट क्यू टू के नंबर नहीं आ जाते तब तक हम लोग इसको नहीं डिस्कस करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों को सब पता है कंडीशन कंपनी की बेहतर है। अब चार्ट पे अपडेट ले लेते हैं। तो चार्ट पे ट्रेडर्स वही चीज़ है जहाँ तक हम लोगों का टारगेट प्रेडिक्ट प्रेडिक्ट था 90 वाला, जो कि मैंने आपको बताया था कि इस हफ्ते तक का है, वहां तक शेयर गया और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आई है। और अभी आपको जो ध्यान में रखना है ट्रेडर्स, वो रेजिस्टेंस वाइज ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप और होल्ड करके चलना चाहते हैं, मतलब बड़े, जैसे कि हम लोगों ने 120 रुपीज़ का भी टारगेट है आने वाले टाइम में, मतलब वो तो काफ़ी लंबा लग सकता है, बट स्टिल वो भी टारगेट का है, तो आप इसमें स्टॉप लॉस के साथ चलिए अब। और स्टॉप लॉस अब देखिए, क्योंकि ये सेकेंड रेजिस्टेंस इस लेवल पे बन रहा है सेवेंटी फोर रुपीज़ सेवेंटी पैसे के अराउंड, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, सेवेंटी फोर रुपीज़ के अराउंड का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ से अगर इसके ऊपर ही शेयर रहता है, यहाँ पे टिक जाता है, तो वापस से हमको अपवर्ड की रैली दिखाई देगी। अगर यहाँ पे नहीं टिकता है तो हम लोगों को थोड़ा और डिप में आना पड़ेगा, sixty five rupees sixty six rupees के अराउंड आना पड़ेगा, और आप इसीलिए स्टॉप लॉस को रखिएगा। अब आपकी अगर एंट्री ट्रेड्स, अब जो नए लोग जुड़े हैं इसमें, उनकी एंट्री अगर सिक्सटी सिक्स रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे से अब की है तो आप इसमें प्रॉफिट बुक करने का सोच सकते हैं, ताकि वापस से आप एक वापस से इसमें एंट्री ले सकते हैं थोड़ा प्रॉफिट बुक करके। पर अगर आपका लॉन्ग व्यू है तो आप बन के इसमें चलिए, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। तो इस हिसाब से कंडीशन है। और यहीं से अगर यहाँ से अपवर्ड रहता है, अब बहुत लोग बोल रहे थे कि अगर सर पूरा गिरना होगा तो कहाँ तक गिर सकता है। फिलहाल देखिए ट्रेडर्स, यहाँ पे अभी तो कुछ ऐसा जनरेट नहीं हुआ है चार्ट में कि मैं आपको ऐसे ही कुछ नंबर बता दूं कि यहाँ तक ही गिरेगा। फिलहाल हम लोग इसके रेजिस्टेंस को मानेंगे कि ये एक अच्छा सपोर्ट लेवल है, जैसे सेवेंटी फोर रुपीज़ टेन पैसे, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे, इस हिसाब से इन दोनों को आप फॉलो करके चल सकते हैं। तो जब मंडे को मार्केट ओपन होगा तो सबसे पहले आप सेवेंटी फोर रुपीज़ टेन पैसे पे देखेंगे, सेवेंटी फोर रुपीज़ टेन पैसे के अराउंड अगर टिक जाता है तो आप हम लोग वापस से टारगेट फॉलो अप करेंगे और सबसे पहले वापस से वही नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट होगा। अगर इसके नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे के ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम लोग इसके अब का टारगेट जो है वो भी मैं चलो यहीं पे बता देता हूँ हम लोगों को, एक सौ पाँच रुपये तक का लेके चलेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से इसमें टारगेट रहने वाला था। तो यही था टोटल अपडेट। अर्निंग रिजल्ट पे भी हम लोगों का फुल फोकस है, देखिए कैसे नंबर आते हैं। तो यही था total update. Thanks for watching this video. Comment जरूर करके जाइएगा और वीडियो को भी शेयर करिए जिससे और लोगों को इस शेयर के बारे में पता चल सके। Thanks for watching this video.